हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं aam aadmi party के राज्यसभा सांसद डॉक्टर Sushil Gupta, उनसे बात कर लेते हैं। सर, अ, कल संसद में Amit Shah ने जम्मू कश्मीर के मुद्दे पर कई काफ़ी सारी बातें कही। Nehru का जिक्र एक बार दोबारा उन्होंने किया कि Nehru की वजह से जम्मू कश्मीर ने काफ़ी सारी गलतियां झेली हैं। आज अगर सही डिसीजन लिए होते उस वक्त तो पीओके भी हमारा होता। इस पर आपका क्या?
देखिए, मैं तो एक बात स्पष्ट कर रहा हूँ, देश की जनता वर्तमान देखना चाहते हैं कि वर्तमान में हमने क्या सुधार किए, क्या हम वहाँ पे आतंकवाद ख़त्म कर पाए, क्या हम जो पुनर्राज्य बनाने की बात थी यूटी से कन्वर्ट करके, क्या हमने अपने उस वायदे को समय के अंदर पूरा किया, क्या जम्मू कश्मीर के लोगों की खुशहाली के लिए वहाँ पे नए रोजगार पैदा किए, नए उद्योग लगे। ये सब बातें चर्चा करनी चाहिए पॉजिटिव वे में। हम एक दूसरे पे आरोप कब तक लगाते रहेंगे, इतने दशक बीत चुके हैं, अब इन बातों को छोड़ के नई बातें करनी चाहिए।
अ, सर, चुनाव के नतीजे आए कम से कम चार पाँच दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी अपना सीएम अनाउंस नहीं कर पाई है। अब सवाल उठने लगे हैं, खासतौर पर राजस्थान पे, जहां पर इतनी बड़ी घटना हो गई, करनी सेना के एक नेता की हत्या कर दी गई और वहां पर सरकार होती तो लोग ये कह रहे हैं कि अब तक एक्शन भी होता। आपको क्या लगता है इतना डिले की वजह क्या लगती
ये बीजेपी का अंदरूनी मामला है वैसे तो, परंतु इससे एक बात बड़ी स्पष्ट होती है कि कई दावेदार हैं और इनके शीर्ष नेतृत्व को फैसला करने में इसलिए समय भी लग रहा है। क्या असंतुष्ट लोग बागी होंगे या इनके साथ देंगे, ये ये कई क्वेश्चन साथ साथ चलते हैं।
है? चूंकि आप हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, सोनीपत में aam aadmi party के एक विधायक राजेंद्र पाल गौतम परसों गए थे, दलित समाज का कोई कार्यक्रम था। उन्होंने एक बात कही कि अगर दलितों का मंदिर में अपमान होता है, मंदिर मूर्ति छू लेने से उनको पीटा जाता है, उनकी हत्या हो जाती है, उनका रेप होता है, तो उन्हें मंदिर नहीं जाना चाहिए, मंदिर का बहिष्कार करना चाहिए। इस पर आपका क्या कहना है? कोई विवादित बयान उन्होंने।
देखिए, ये उनका व्यक्तिगत बयान है, पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है।
बीजेपी ये कह रही है कि इंडिया ब्लॉक के नेता पहले सैंथिल साहब ऐसी बातें करते हैं, अब aam aadmi party के विधायक ऐसी बातें करते हैं, आप एक्शन लेंगे इस
मैं मैं स्पष्ट बता रहा हूँ कि इसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं, उनका व्यक्तिगत विचार है।
बातचीत के लिए? तो डॉक्टर Sushil Gupta सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि उनका व्यक्तिगत विचार हो सकता है, इससे पार्टी का कोई लेना देना फिलहाल नहीं है। कैमरामैन मनोज कुमार के साथ दीपक सिंह रावत, ABP News, Delhi.